अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवान।
बड़े बड़े महानगरों के तर्ज पर अब आपके शहर सिवान में उबर ओला से बेहतर सुविधा देने के लिए आ गया online cab booking Go Baby Go. अभी अपने मोबाइल हैंडसेट में Go Baby Go application download करें और सस्ते दरों पर कार, ई रिक्शा, ऑटो या बाइक जहां चाहें वहीं मंगवाएं। अब सफ़र होगा आसान गो बेबी गो के साथ। कांटेक्ट करें nine nine one one two five six seven zero seven.
नमस्कार, ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप एक नई खबर के साथ आपके सामने मौजूद हूं। और आज जिस मुद्दे पे हम चर्चा करने वाले हैं वो न-, सिवान नगर परिषद के चुनाव को लेकर है। आने वाले कुछ समय में, अ, चुनाव होने वाले हैं। नई जो परिसीमन आई हुई है उसकी पूरी तैयारी जोर शोर से चल रही है। अ, चूँकि अब ये <clears throat> नगर परिषद से, अ, पहले सिवान नगर परिषद था, अब नगर निकाय, अ, होने की तैयारी में है। तो अब, अ, जो चुनाव लड़ने वाले लोग हैं, काफ़ी सरगर्मी बढ़ी हुई है। जो पहले से थे 38 वार्ड, अब उन वार्डों को बढ़ाने की भी बात हो रही है। फिर, अ, जो वार्ड बढ़ेंगे उसके वोटर भी बढ़ेंगे। और अब सरकार ने एक और अच्छा फैसला ले लिया कि उपसभापति और सभापति, इन दोनों का चुनाव जनता करेगी, सीधे जनता करेगी। इससे एक चीज तो बड़ा अच्छा, आ, लगा कि सरकार ने जो फैसला लिया वो वाकई काबिले तारीफ है कि इससे कहीं ना कहीं जो, आ, भ्रष्टाचार है उस पर अंकुश लगेगा। जो जनप्रतिनिधि हैं, आ, जो बिकाऊ हो जाते हैं, आ, जनता उन्हें चुनकर भेजती है अपने हित के लिए, लेकिन, आ, वहां पे जा करके ये चंद पैसों में बिक जाते हैं और फिर ऐसा ऐसा काम होता है जिसकी, आ, अब सिवान नगर परिषद, आ, उस पे चर्चा की जाए तो एक लंबी चर्चा हो सकती है, आ, उस घोटाले को लेकर के। लेकिन आज हम लोग चर्चा सिर्फ इस मुद्दे को लेकर के करेंगे कि वार्ड के जो सदस्य हैं वो तो रहेंगे ही, लेकिन अभी सबसे ज़्यादा मारामारी चल रही है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को लेकर के। कई नए, नए चेहरे सामने आए हुए हैं और उन्हीं नई चेहरों में एक चेहरा है भाकपा माले की प्रखर नेत्री स्वर्णिमा सिंह का। तो ये नाम हम लोगों के सामने पहुँचा है। अब उसी की पड़ताल करने के लिए कि क्या वाकई स्वर्णिमा सिंह ये नगर परिषद के चुनाव में इंटरेस्ट रखती हैं, क्या वो लड़ना चाहती हैं, इन्हीं सब बातों को सही अमली जामा पहनाने के लिए हम उनके साथ बैठे हुए हैं। तो मैडम ATN LIVE में आपका स्वागत है। और आ, सबसे पहले तो सवाल ये होगा कि आप तो पुरानी लीडर हैं भाकपा माले की, क्या सोचा है, क्या इस बार जो नगर परिषद का चुनाव होने वाला है, क्या इसमें आप भाग्य आजमाने के लिए सोच रही हैं?
सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद देती हूँ और कई सवाल हैं और अभी तो ये सिवान शहर के लिए एक बड़ा सवाल है, लेकिन ज़िले में राज्य में हम लोगों ने जो देखा है और फिर अभी नेशनल इंटरनेशनल स्तर पर जो सवाल है बुरके के सवाल पर ये आया, तो हम लोग महिलाओं के सवाल पर सब दिन लड़ते रहे हैं।
जी जी जी।
आज तो नहीं है महिलाओं के सवाल पर, दलितों पिछड़ों के सवाल पर पार्टी हमेशा लड़ती रही है। हम लोग खुद लड़ते, उसके साथ कंधे में कंधा मिलाकर लड़ते रहे।
जी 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 जी।
अब सवाल आपने एक कहा है, करा है कि सिवान नगर पालिका के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का जो चुनाव ये आया है और उसमें जो मारामारी मची हुई है, तो इसमें तो मैं सबसे पहले कहूँ कि सरकार के इस कदम का मैं स्वागत करती हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल, सारे लोग स्वागत कर रहे हैं,
ये स्वागत करती हूँ इसलिए कि अब उन्होंने देख लिया कि ये एकदम ही नगर पालिका को नर्क पालिका में तब्दील करने वाला ये पहले वाला जो फंडा था, है ना, आप वार्ड से जीतिए और आप फिफ्टी परसेंट वार्ड कमिश्नर्स को आप खरीदिए और फिर आप जो है सो चेयरमैन बन जाइए और देन आपको जो है फिर जो, जो विपक्ष है वो कुछ वार्ड कमिश्नर्स को चुनेगा और फिर आपको अब हराएगा, है ना।
बना दिया। हाँ जी जी। कुल मिला के मैडम ये हो रहा था कि जो भ्रष्ट लोग थे वो पैसे के बल पे सबसे अगली पंक्ति में आकर के खड़े हो गए।
जी। हाँ। हाँ हाँ, हम लोग आम जन तो सोच भी नहीं सकता था नगर पालिका का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होना। ये सरकार के लिए, सरकार ने जनहित में एक फैसला लिया, इसका जितना भी माने ये जितनी भी प्रशंसा की जाए ये बहुत कम है। माने सिवान के, सिवान नहीं, ये बिहार के शहर नगरीय विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी। अब इसमें एक माइलस्टोन ये है कि आप देख लीजिएगा कि ग्रामीण इलाका इवन की ज़्यादा उन्नत दिख रहा है शहरों से, शहरें नर्क हो गई हैं नगर पालिका की कार्यशैली से। अब ऐसे समय में जब सब लोग आ, कह रहे हैं, सब लोग बातचीत कर रहे हैं, सब लोग दावेदारी कर रहे हैं अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की, तो हमारी पार्टी भी सोच ही रही है इस बात पर। इसलिए सोच रही है कि वो जो भी लोग अभी दावेदारी करते हुए नज़र आ रहे हैं, और जो भी लोग पैसा खर्चा कर रहे हैं।
मैडम थोड़ा सा रोकेंगे कि क्या ये जो चुनाव आप पार्टी ने, आपने कहा कि पार्टी सोच रही है, तो क्या ये पार्टी लेवल पे होगा? कहीं आपको, चूंकि आप भी विपक्ष में हैं, विपक्ष में एक आपकी पार्टी एक अच्छी भूमिका में है, तो क्या ये पार्टी लेवल पे चुनाव लड़ा जाएगा या ऐसे?
सच बात ये है कि मैं एक बात कहूँ कि उम्र गुजर गई बुत परस्ती में, अब क्या खाक मुसलमान होंगे। ज़िंदगी कट गई है कम्युनिस्ट पार्टी के लिए, तो अब पार्टी से इतर कोई बात होती नहीं है और उसका कंसेप्ट कहीं गलत है नहीं। आपको करना क्या है, ईमानदारी से काम करना है। जो शहर का विकास है, जो शहर का, शहर के दबे एक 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 मैं एक बात मैं कह रही हूँ, ये तो पार्टी का अपना निर्णय रहेगा निश्चित रूप से।
नहीं नहीं, हमारा मतलब ये ये नहीं हम पूछ रहे थे जी।
दूसरी बात ये है कि नगर पालिका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष लड़ने का जो मामला है, ये गैर राजनीतिक होगा, गैर पार्टीगत इस नहीं होगा निश्चित रूप से।
पार्टी लेवल पे नहीं होगा, बस चलिए ठीक।
तो लेकिन कोर में तो राजनीति रहती ही है, कोर में तो राज
वो तो जब हाँ सबके सब सारे लोग, चाहे वो वोटर हैं या फिर प्रत्याशी हैं, वो कहीं ना कहीं तो जुड़े हुए हैं, उनकी भावना जुड़ी रहती है।
हाँ, कोर में राजनीति है, लेकिन एक गैर राजनीतिक मुद्दा ये है कि अगर आपको विकास चाहिए, अगर आप भ्रष्टाचार मुक्त नगर पालिका चाहते हैं, तो आपको माने ईमानदार, प्रगतिशील, लड़ते भिड़ते हुए लड़ाकू, जुझारू, दलित पिछड़ों, महिलाओं का पक्षधर चेहरा चुनना ही होगा, क्योंकि नगर का विकास सिर्फ सड़क का विकास नहीं है। नगर का भाग्य वो तय करेगा कि आपका शहर कितना सुंदर, कितना स्वस्थ, कितना सुव्यवस्थित, कितना अच्छा, कितना गरीबी विहीन होगा, ये आपके नगर पालिका तय करेगा।
ये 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 तो मैडम नगर का अगर विकास होता है तो चूंकि वो एकदम फ्रंट ये है, तो हमें लगता है कि पूरे जिले का विकास होता है, उससे नगर से ही जुड़ा हुआ।
ये ये निश्चित ये सही बात है। आज की तारीख में मैं बार बार कहती हूँ और मैं आपके माध्यम से भी कहती हूँ, जनता से भी कह रही हूँ, थोड़ा देखिए सिवान का जितना भी वीआईपी मोहल्ला है, जितने भी वीआईपी लोग हैं, उनके आगे सड़कें सबसे ज़्यादा ख़राब हैं। लोग लाखों करोड़ों बनाते हैं, लेकिन दस लाख बीस लाख लगाकर अपने यहाँ काम नहीं करवा सकते हैं। वो अपने तिजोरी में जाना चाहिए, जनता उस पर चलेगी। आप किसी भी सड़क को देख लीजिए, किसी भी रोड को देख लीजिए, चाहे जो भी डीएवी के सामने आप देखिए, आज की तारीख में पानी है। सबसे ज़्यादा राजस्व देखने वाला महिंद्रा ट्रैक्टर्स के सामने देखिए, वहाँ पानी है। आज भी आप माने पैदल नहीं चल सकते हैं वहाँ पर। आपकी माने सब्जी मंडी का तो छोड़ दीजिए, उनके लिए मैंने वो तो दुर्भाग्यपूर्ण नर्क नर्क बना दिया, उसके लिए कोई प्लानिंग नहीं रखी।
वो तो वो तो हमेशा नरक में ही रहते हैं।
आप
फतेहपुर आपका हमेशा डूबा रहता है, आज भी कुछ इलाके डूबे हुए हैं।
वहाँ सीमा सीमा यादव रहती हैं, वहाँ सीमा यादव रहती हैं जो जिला परिषद थी, वहाँ पर कृष्णा जी रहती हैं।
जी।
और छोड़ दीजिए, दो दो विधायक हैं और एक जो वर्तमान विधायक है ताकतवर विधायक हैं और उनका वो मोहल्ला उनके नाम से, खानदान के नाम से जाना जाता है और वहाँ भर छावा पानी है।
दो दो विधायक रहते हैं वहाँ। जी जी।
ये माने दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। आप जहाँ भी जिस भी गली में आप चले, किसी भी वीआईपी का आप सड़क उठाइए और उनके सामने।
लेकिन मैडम सवाल ये भी उठता है कि हर साल हम लोग भी देखते हैं नगर परिषद के माध्यम से सड़कें बनाई जाती हैं, नालियाँ बनती हैं, तो फिर ये ये इलाके जो आपने कई इलाकों का नाम लिया, ये फिर डूबे क्यों रहते हैं?
जी, इसलिए कि जो नालियाँ बनती हैं वो भ्रष्टाचार के भेंट चढ़ गई।
उनका पानी कहाँ से कहाँ से आएगा और कहाँ जाएगा, उसका कोई मतलब नहीं है।
कहाँ से कहाँ निस्तारण, कोई और शहर की कोई प्लानिंग नहीं है कि शहर कैसे सुव्यवस्थित ढंग से होगा। दूसरी बात, जितनी भी नालियाँ इस पाँच साल में, दस साल में जो बनी हैं, आप देख लीजिएगा कि सारी नालियाँ टूट गई हैं, सबके छड़ बाहर आ गए हैं, सारे सड़क ध्वस्त हैं। एक साल के अंदर में सड़कों की गिट्टी सड़क पर आ जाती है और वहाँ वाटर लॉगिंग हो जाता है और धीरे धीरे वो वाटर, अभी तो बरसात का समय नहीं है, वाटर लॉगिंग है। क्यों है भाई, ये क्यों है, इसके लिए कौन जिम्मेवार?
आपकी आपकी बातों से मैडम लग रहा है कि स्वर्णिमा सिंह पूरी तैयारी में है नगर परिषद में खेलने के लिए।
अब देखिए, ये तो हम लोगों का, ये क्या कहें, हमारी लड़ाई थी और संजोग से ये मौका आया हुआ है कि एक ऐसा अवसर है कि अगर जनता सपोर्ट करती है, जनता आशीर्वाद देती है, तो वो काम करके दिखाएंगे जो जनता ने सोचा भी नहीं होगा कि कैसा सुंदर शहर हो सकता है।
चलिए हमारी शुभकामनाएं हैं अभी से आपके साथ। आ, अब ये बता दीजिए कि आज की जो राजनीति है, हमें लगता है कि आज की राजनीति, चाहे वो छोटा चुनाव हो या बड़ा चुनाव हो, पैसे की राजनीति हो गई है। गरीब आदमी अब झोला छाप कोई नेता, हमें नहीं लगता है कि उसकी नेतागिरी कहीं लोग समझ पाएंगे। लोग भी आजकल के बदले हुए हैं, वो भी उसी को देखते हैं जहां उनको लगता है कि भाई ये पैसा ये प्रत्याशी खर्चा कर रहा है, ये प्रत्याशी। अभी एमएलसी का चुनाव करोड़ों की बात हो रहा है कि करोड़ों रुपया जिसके पास होगा वही इसका प्रत्याशी होगा। अभी भी नगर परिषद अभी घोषणा नहीं हुई है कि ये महिला होगा पुरुष होगा, लेकिन कुछ चेहरे हैं जो अभी पानी की तरह अभी से पैसा बहा रहे हैं। कहाँ आप उनसे लड़ पाइएगा, किस तरह से लड़ पाइएगा?
जी राम और रावण की कहानी आपने सुनी ही हुई है। ये हिंदुस्तान है और दुर्भाग्य से ये कहानी मैं समझती हूँ कि राम और रावण की कहानी को भाजपा की नज़र से अगर ना देखिए तो वो एक बहुत बड़ा मैसेज है। एक आदमी जो सही के लिए लड़ता है वो झोला उठाकर जंगल में कंदमूल खाकर और भील भालुओं को लेकर और वो लड़ जाता है वैसे आदमी से जिसने इंद्र को अपने घर में नौकर रखा, जिसने कुबेर जिसके घर में कुबेर दरवानी करते थे, जिसके घर में लक्ष्मी झाड़ू लगाती थी,
बड़ी बात कह रही हैं आप।
जिसके घर में लक्ष्मी झाड़ू लगाती थी। तो अनैतिकता पर नैतिकता हमेशा हावी है। वो काठ की हांडी है, बार बार नहीं चढ़ेगी, एक बार चढ़ गई सो चढ़ गई। जनता ने देखा है आपने पैसे कैसे बनाए हैं, आपने ज़मीन में वैसे लोगों को ध्वस्त किया है, वैसे लोगों को परेशान किया है और वाजिब चीज़ों, वाजिब ज़मीनों को आपने लिटिगेशन में डाला है और उससे आपने लाखों लाख करोड़ों करोड़ बनाए हैं। आप बहाइए, आपने जनता से लूटा है, जनता में ही डाल दीजिए, उसका कोई असर नहीं होना है। इसलिए मैं समझती हूँ, अभी देखिए हमारे पिछले चुनाव में जनता ने जो वोट दिया, जो जनता जनता का ट्रेंड अच्छा रहता है, जनता वो गड़बड़ी नहीं करती है, थोड़ा सा माने मिस हैंडलिंग हो जाती है उसकी, मिस हैंडलिंग में नहीं, थोड़ा सभी लोगों को मैं कहती हूँ कि जो चाहते हैं कि चीज़ें ठीक हो जाएं, उन्हें ठीक लोगों को ठीक जगह पर पहुंचाना होगा। इसमें सबको
मतलब कि पूरी तैयारी में है, पूरी तैयारी में है चुनावी मैदान में उतरने की।
आप बताएं। <laughs> ऐसी बात नहीं है, हम लोग तो हर हमेशा तैयार रहते हैं जनता के सवाल पर। एक ऐसा सवाल आया है कि आप जिम्मेवारी ले सकते हैं तो हम खड़े हैं जनता के दरबार में, आप हमें जिम्मेवारी दीजिए और हम आपको दिखाएंगे कि हम कितने सही हैं और खड़े हैं।
चलिए, आपने देखा कि स्वर्णिमा जी से अभी हमारी बातचीत हो रही हो रही थी और आपको बता दें कि स्वर्णिमा सिंह से जो हम लोगों का संबंध है वो कई साल पहले से है। आ, एक प्रखर नेत्री के रूप में हमेशा वो जब भी हमारे चैनल पे आती हैं आ, तो एक प्रखर नेत्री की तरह जिस मुद्दे पे हम बात करते हैं उस मुद्दे पे वो अपनी बात को रखती हैं। और आज जिस तरीके से जब हमने एक छोटा सा सवाल कहा था कि आजकल के चुनाव में पैसे का बोलबाला है, तो उन्होंने जो एग्जाम्पल दिया रामायण का, वो वाकई समझने वाली बात है। और उस चीज़ को अगर हर आम आदमी समझता है तो फिर जो राजनीति की जो आ, अब जो ऊँट है वो किस करवट बैठेगा ये आ, बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आ, हम एक बार फिर से आ, इस चर्चा को समाप्त करने के पहले ये ज़रूर कहेंगे कि आप सरकार ने आपको ये अधिकार दिया है एक अच्छे प्रतिनिधि चुनने के लिए। आप किसी के बहकावे में नहीं, किसी के झांसे में नहीं आए और उसे चुने जो आपके शहर को, आपके मोहल्ले को अपना घर समझे, उसका विकास करे। नहीं तो सिवान नगर परिषद पिछले कई द, कई दशक से भ्रष्टाचार की जो गंगा है उसमें डुबकी लगा रहा है और उससे कहीं ना कहीं सिर्फ नगर सिवान नगर परिषद की छवि धूमिल नहीं होती है, पूरे सिवान जिले की छवि धूमिल होती है। और लोग कहने वाले ये भी कह देते हैं कि ये पूरा आखिर इनको चुना किसने है, आप ही ने, और आपके चुने हुए ऐसे जो लूट रहे हैं पूरे शहर को। तो कम से कम आज सरकार ने उस व्यवस्था को बदला है, तो हम चाहेंगे कि आप भी पूरे दिमाग से, दिमाग को खुला रख करके अपना व्यक्तिगत लाभ ना देख करके समाज के लाभ को देखते हुए, मोहल्ले का लाभ देखते हुए, शहर का लाभ देखते हुए एक अच्छे प्रत्याशी का चुनाव करें। अभी चुनाव में वक्त है, अभी बहुत सारे लोग आने वाले हैं, सबसे बातचीत होगी कि उनका विजन क्या है सिवान शहर को लेकर के।
थायराइड, शुगर और मोटापे से हैं परेशान तो मेट्रो हॉस्पिटल सिवान है एक बेहतर समाधान। डॉक्टर एम एस अहमद अंतर्राष्ट्रीय कुशलताओं के साथ दे रहे हैं सेवाएं। संपर्क करें centre point, Chakiya Bindusar road, Siwan.
अगर आप चर्म रोग, गुप्त रोग या यौन रोग से परेशान हैं और बार बार डॉक्टर बदलने के बाद भी इस बीमारी से छुटकारा नहीं हो पा रहा है तो समुचित व अस्थायी इलाज के लिए डॉक्टर सृष्टि सिन्हा से मिलिए, जो सिवान जिले की एकमात्र प्रसिद्ध महिला चर्म रोग, गुप्त रोग एवं यौन रोग चिकित्सक है। यहाँ आंखों के नीचे कालापन एवं सूजन, कुष्ठ रोग, बाल गिरना, सफेद दाग, पिंपल्स, दाग धब्बे, लेजर सेवा, अनचाहे बाल एवं तिल निकालने, गालों के गड्ढे भरना, छाल रोग एवं अन्य चर्म रोग, गुप्त रोग व यौन रोग का इलाज किया जाता है। हमारा पता है डॉक्टर ए के सिन्हा के समीप फतेहपुर दुर्गा मंदिर, hospital road, Siwan. Mobile number है eight four zero six eight nine zero three six five.